सर्वेषां नमो नमः। मैं हूं बीना वखारिया। आज हम एक से सौ तक की गिनती ट्रिक के जरिए सीखेंगे, क्योंकि कोई भी एग्जाम में आपको पूछा जा सकता है सैंतीस को या अस्सी को Sanskrit में क्या लिखते हैं, ऐसे कोई भी संख्या पूछी जा सकती है। पर आपको झट से याद आ जाए ऐसी ट्रिक के साथ शुरू करते हैं Sanskrit गिनती एक से लेकर सौ तक। तो सबसे पहले सीखते हैं एक से दस तक की गिनती। एक को हम बोल सकते हैं एकः, दो को द्वे, तीन को त्रीणि, चार को चत्वारि। एक से लेकर चार तक की गिनती में थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन हो सकता है, क्योंकि जो एक से चार तक की गिनती है वो पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग तीनों लिंगों में चलती है। जैसे आपको इनमें कहीं-कहीं विभेद मिल सकता है कि आपको एक के जगह पे एकः, एका या एकम लिखा मिल जाए, दो की जगह द्वो या द्वे लिखा मिल जाए, तीन की जगह त्रयः, त्रेया या त्रीणि लिखा मिल जाए, चार की जगह चत्वारः, चत्वारि या चत्वारः लिखा मिले। तो एक से लेकर चार नंबर तक कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है। आप पुल्लिंग, स्त्रीलिंग या नपुंसकलिंग कोई भी लिंग में लिखो, आपका गलत नहीं होगा। आपको जो भी याद हो बस वो सही लिखा होना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है। ये प्रॉब्लम चलेगी सिर्फ एक से चार तक, इससे आगे नहीं चलेगी। लेकिन अगर आप आगे चल रहे यानी पाँच से लेकर जैसे लिखा है बिल्कुल वैसा ही लिखना है। अब आगे की गिनती शुरू करें। पांच को कहते हैं पंच, छह को षट, सात को सप्त, आठ को अष्ट, नौ को नौ और दस को कहते हैं दस। अगर आप एक से लेकर दस तक की गिनती याद कर लेते हैं तो आप आगे की पूरी गिनती बहुत ही आसानी से याद कर सकते हो, क्योंकि जो आगे आने वाले शब्द हैं वो इन्हीं के आगे जुड़ जाते हैं। सिर्फ आपको मेन मेन वर्ड्स याद करना होता है, जैसे एक से दस तक, फिर बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे और सौ। यह मेन वर्ड्स आपको याद करने होते हैं। बाकी की गिनती जो है उनमें एक से दस तक की गिनती लग, लगाकर ही बनाई जाती है। तो ये आपके लिए इतना कठिन नहीं है। आप देखते हैं ग्यारह से लेकर बीस तक की गिनती।
एकादश, द्वादश, त्रयोदश, चतुर्दश, पंचदश, षोडश, सप्तदश, अष्टादश। लेकिन आपको 19 और 20 को बहुत ध्यान से देखना है। कैसे? 19 को हम तीन नामों से जानते हैं। पहला नवदश यानी नौ प्लस दस तो कितना हुआ? उन्नीस। दूसरा एकोनविंशतिः, विंशतिः यानी बीस, एकोन यानी बीस में से एक न हो, मीन्स एक कम हो, तो बीस में से एक घटाएंगे तो क्या आएगा? उन्नीस। और तीसरा है उन्नविंशतिः यानी विंशति से उन यानी एक कम, मीन्स बीस में से एक कम तो कितना हुआ? उन्नीस। तो इस तरह उन्नीस को हम नवदश, एकोनविंशतिः या उनविंशति लिख सकते हैं। उसके बाद बीस को कहते हैं विंशतिः। I hope एक से बीस तक की गिनती आपको क्लियर है। तो अब आगे की गिनती शुरू करें। इक्कीस यानी एक विंशतिः, फिर वही चीज आगे चलेगी। मैंने बोला था ना, आप एक से दस याद कर लीजिए, आगे वही शब्द लिखेंगे। आपको पता है बीस मतलब विंशतिः, तो इक्कीस यानी एक विंशतिः, बाईस यानी द्वाविंशतिः, त्रयोविंशतिः, चतुर्विंशतिः, पंचविंशतिः, षड्विंशतिः, सप्तविंशतिः, अष्टाविंशतिः। उनतीस यानी नवविंशतिः यानी नौ और बीस हुए उनतीस। अब हम उनतीस को एकोनत्रिंशत यानी तीस में एक कम क्या हो जाएगा? उनतीस। तो उनतीस की जगह आप नवविंशतिः या एकोनत्रिंशत कुछ भी लिखेंगे सही होगा। फिर बात आती है तीस यानी त्रिंशत। अब हम आगे बढ़ते हैं इकतीस से लेकर चालीस तक। फिर एक, द्वा, त्रय, चतुर वही चीज चलेगी। इकतीस यानी एकत्रिंशत, द्वात्रिंशत, त्रयस्त्रिंशत, चतुस्त्रिंशत, पंचत्रिंशत, षट्त्रिंशत, सप्तत्रिंशत, अष्टात्रिंशत। अब देखते हैं उनचालीस को। नवत्रिंशत यानी नौ और तीस तो कितना हो गया? उनचालीस। अब आपको चालीस यानी चत्वारिंशत पता होना चाहिए और चालीस में एक कम यानी एकोन चत्वारिंशत तो हो गया उनचालीस। तो उनचालीस के लिए एकोन चत्वारिंशत या नवत्रिंशत, चालीस यानी चत्वारिंशत।
अब आगे की गिनती देखते हैं। एक चत्वारिंशत, द्वाचत्वारिंशत, त्रिचत्वारिंशत, चतुर्चत्वारिंशत, पंचचत्वारिंशत, षट्चत्वारिंशत, सप्तचत्वारिंशत, अष्टचत्वारिंशत। उनचास यानी नवचत्वारिंशत यानी चालीस में नौ जुड़ जाए तो उनचास। यदि पचास को हम बोलते हैं पंचाशत तो उनचास को तो अब आपको इजीली समझ में आ गया होगा कि एकोन पंचाशत यानी पचास में एक कम यानी उनचास। तो इस तरह ये हो गया नवचत्वारिंशत या एकोन पंचाशत, पचास यानी पंचाशत। अब आगे चलते हैं 51 से लेकर 60 तक। एक पंचाशत, द्विपंचाशत, त्रिपंचाशत, चतुष्पंचाशत, पंचपंचाशत, षट्पंचाशत, सप्तपंचाशत, अष्टपंचाशत। फिर वही चीज साठ को बोलते हैं षष्टिः, तो फिर साठ में एक कम यानी एकोन षष्टिः, या फिर उनसाठ और पचास मीन्स फिफ्टी नाइन, तब होगा नवपंचाशत और साठ यानी षष्टिः। Now sixty one to seventy. एक षष्टिः, द्विषष्टिः, त्रिषष्टिः, चतुःषष्टिः, पंचषष्टिः, षट्षष्टिः, सप्तषष्टिः, अष्टषष्टिः। फिर साठ में नौ जोड़ देंगे तो नवषष्टिः, या फिर सत्तर यानी सप्ततिः, तो सत्तर में से एक कम यानी एकोन सप्ततिः, फिर सत्तर यानी सप्तति। अब चलते हैं इकहत्तर से लेकर अस्सी की ओर। एक सप्ततिः, द्विसप्ततिः, त्रिसप्ततिः, चतुस्सप्ततिः, पंचसप्ततिः, षट्सप्ततिः, सप्तसप्ततिः, अष्टसप्ततिः। अस्सी को कहते हैं अशीतिः, पर हम उन्यासी को एकोनशीतिः कहते हैं, यानी अस्सी में एक कम, या फिर सत्तर में नौ जोड़ने से नवसप्ततिः, तो हुआ उन्यासी के लिए एकोनशीतिः या फिर नवसप्ततिः, अस्सी यानी अशीतिः।
अब देखते हैं इक्यासी से लेकर नब्बे तक। इक्यासी यानी एकाशीतिः, बयासी यानी द्वयशीतिः, तेरासी यानी त्रयशीतिः, चौरासी यानी चतुर्शीतिः, पचासी पंचशीतिः, छियासी षडशीतिः, सत्तासी सप्तशीतिः, अट्ठासी अष्टाशीतिः। और नवासी को कहते हैं एकोन नवतिः यानी नब्बे में एक ना हो, या फिर अस्सी में नौ जोड़ने से नवशीतिः, दोनों में से कोई भी आप लिख सकते हो। और नब्बे को कहते हैं नवतिः। अब हमारी लास्ट लाइन यानी इक्यानबे से लेकर सौ तक। एकनवतिः, द्विनवतिः, त्रिनवतिः, चतुर्नवतिः, पंचनवतिः, षष्णवतिः, सप्तनवतिः, अष्टनवतिः। और पहले देखते हैं सौ यानी शतम। तो सौ में से एक कम तो हुआ निन्यानवे, तो एकोन शतम यानी निन्यानवे, या फिर नौ प्लस नब्बे यानी नवनवतिः, और सौ के लिए शतम। यह थी हमारी एक से लेकर सौ तक की गिनती। याद करने के सबसे आसान तरीका यह है कि आप पहले एक से दस तक का नंबर याद कर लीजिए, फिर बीस, तीस, सौ तक याद कर लीजिए, तो फिर कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। एक से सौ में से फिर एग्जाम में कोई भी नंबर पूछा जाए, आप बिना किसी परेशानी से झट से आंसर दे पाओगे। मैंने ये वीडियो बनाने में बहुत मेहनत की है। I hope ये ट्रिक आपके ज़रूर काम आएगा। तो फिर दोस्तों मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।